तो आओ अपन शेडिंग स्टार्ट करेंगे, अब आईज से करेंगे। तो टेन बी पेंसिल ले लो। ओके, टेन बी पेंसिल से अपन करेंगे स्टार्ट। तो कहाँ कहाँ करना है, पहले ये जो अपन ने आंखों की आउटलाइन एक बनाई थी एक, ठीक है, अपना ये वाला पूरा पोर्शन टेन बी रहेगा। तो अभी नॉर्मली करो, मैं ये नहीं बोल रहा टेन बी को अभी बहुत डार्क यूज़ कर लो क्योंकि फिर वो फैलेगा। अभी नॉर्मली यूज़ करो टेन बी को, ऐसे आउटलाइन दी अपन ने, ये पार्टीशन बनाया धीरे धीरे। ये प्यूपिल में मैं टेन बी से कर रहा हूँ, इसमें भरना नहीं है, इसमें शेड करना है, ठीक है। भरोगे तो उल्टा सीधा शाइन मारता है बहुत ज़्यादा, ठीक है। इतना किया, यही सेम चीज़ अपन राइट साइड करेंगे। जो अपन ने मोटा सा एक कॉलम सा बनाया ना, अपन कुछ ज़्यादा नहीं कर रहे हैं, अपन बस इसे फिल कर रहे हैं। और बहुत ज़्यादा ऐसे गंदे तरीके से मत करना और मोटा मोटा नहीं करना, आराम आराम से पतला पतला कर दो, क्योंकि अभी ये बेस लेयर ही है इसे। अपन इसके बाद और भी करेंगे। और ये सब स्टार्ट कर शेडिंग स्टार्ट करने से पहले एक बार अपने sketch पे एक लुक करा करो कि sketch में सब कुछ रिदम में बैठ रहा है कि नहीं, प्रपोर्शन में बैठ रहा है कि नहीं। ऐसा पता चला लिप्स अलग जा रहे हैं, नोज अलग जा रही है, तुमने शेडिंग स्टार्ट कर दी तो वो नहीं होगा। आयरिस की भी आउटलाइन दी अपन ने। तो एक बार sketch कंप्लीट हो जाने के बाद शेडिंग से पहले उसे एक बार लुक दिया करो कि क्या मैंने सही बनाया है या गलत बनाया है। ओके, ये करने के बाद अपन ने blending stump लिया और अपन ने जो अभी शेड किया है उसे blending stump की मदद से ब्लेंड किया। जो ग्रेफाइट है उसे बाहर फैलाने की जगह आईज के अंदर फैला लो, ठीक है। ये अंदर वाला पोर्शन किया, बाहर नहीं फैलाना, अंदर ही करो, ठीक है, इस तरीके से। ये जो ऊपर वाले कर्व्स हैं Mechanical pencil की मदद से अभी इन्हें डार्क कर लो।
मैं ही नहीं बोल रहा अभी एक बार हम पूरी हर लेयर परफेक्शन के साथ अभी बेस लेयर डाल ले अपन, ठीक है। तो पहले इतना कर लो, चलो बढ़िया। अब अपन एच बी पेंसिल लेंगे और शेड करेंगे, ठीक है। अब अपन एच बी पेंसिल लेंगे, शेड करेंगे। तो एच बी पेंसिल ली अब अपन ने, तो देखो शेड करना स्टार्ट करते हैं। तो पहले बेस लेयर है, ठीक है, अपन पूरा भर दें, क्योंकि अपन को देखो यहाँ पे हाईलाइट ये दिख रहे हैं ये वाले, लेकिन इसे अब इस sketch में थोड़े अलग तरीके से बताऊंगा मैं कैसे mono zero eraser से बनाएंगे हाईलाइट्स थोड़े, ताकि स्किन का टेक्सचर आए यहाँ पे। तो ये अपन को चीक्स वाले एरिया ही छोड़ दें, चीक्स पे भी अपन को देख सकते हो बीच में एक डार्क एरिया जा रहा है, ये वाला, यहाँ पे थोड़ा छोड़ा हुआ है, यहाँ पे थोड़ा छोड़ा हुआ है, इसमें भी यहाँ थोड़ा छोड़ा हुआ है, यहाँ थोड़ा छोड़ा हुआ है, बीच में जा रहा है। ओके, तो इस तरीके से ये sketch थोड़ा अपना यूनिक होगा अपने लिए, कुछ नया सीखने मिलेगा इसमें। जो चेहरे पे स्पॉट्स हैं उसे बिना sketch बेकार करे कैसे ड्रॉ करे, ठीक है। अपन जो शेडिंग है इसमें बहुत स्मूथ होनी चाहिए। प्रीवियस जो sketch बनाया अपन ने उससे भी ज़्यादा बेटर शेडिंग करो, बेटर ब्लेंडिंग करो, ताकि स्मूथ आए, क्योंकि अपन को इसमें सिक्स बी या एट बी तक जाना पड़ेगा। बैकग्राउंड डार्क दिख रहा है वो टेन बी तक जाएंगे अपन, तो एक डार्क sketch की तरह हो गया। और बीच में देखो पिछले वाले sketch में अपन ने क्या किया था, एक साइड लाइट था एक साइड डार्क था, इसमें दो, दो साइड डार्क है, बीच में आ रहा नोज देखो कितनी लाइट है अपनी। तो इस तरीके से मैं सर्कुलर शेडिंग मेथड से मतलब ओवल्स बना रहा हूँ ये लंबे लंबे, ताकि स्मूथ शेडिंग हो। ये अब आगे देखना जरा, यहाँ आके थोड़ा रुको, यहाँ टिप पे आए, अब रुक जाओ। अपन को ये दिख रहा ये वाला कर्व नोज के और आईज के यहाँ पे हल्का सा इस साइड से ये बनाया, ये शेड कर रहा हूँ ये मैं, ठीक है। ये मैं ड्रॉ नहीं कर रहा, ये मैं शेड कर रहा हूँ, दोनों साइड सिमेट्रिक रहना चाहिए। ये मैंने शेड करा, ओके, इस तरीके से। अब यहाँ पे शेड तो इस साइड भी होगा, अब बस ये ड्रॉ करना था हल्का सा अपन को। ये अब नॉर्मली इस तरीके से कर्व करते करते नो स्टेम के पास लाए, नो स्टेम के पास थोड़े लंबे कर लेना अपने कर्व्स, क्योंकि ताकि बाहर तक आए। ओके, ये लाइटली ड्रॉ करना था अपन को, कोई भी बहुत डार्क मत ड्रॉ कर लेना ये, ठीक है। ड्रॉ कराओ तो शेडिंग करने से पहले उसे थोड़ा इरेज करके लाइट कर लो। यहाँ पे आए, यहाँ पे आके अपन रुक गए, यहाँ पे आके ऐसे बस रुक गए। सेम चीज अपन लेफ्ट साइड राइट वाली आई में करेंगे, राइट वाली आई में भी अपन ऐसे शेड करना स्टार्ट करो, सेम तरीके से जैसे लेफ्ट करिए।
ओके, तो ये फर्स्ट लेयर अपनी नोज और आईज के बीच में जो अपन स्टार्ट करते हैं जहाँ से, वो हो गया है। तो इतना करो, ठीक है। इतना करने के बाद अपन नोज के अंदर शेडिंग देखते हैं। तो नोज करना है तो नोज पे देखो बहुत ज़्यादा ऐसे नहीं भरा हुआ है। नोज पे मेरे को फॉलो करते जाओ। यहाँ पे पहले तो नोज के अंदर का नीडल लाइन इरेज कर लो अच्छे तरीके से। ये जो बेस है ये अपनी सर्कुलर shading मेथड से ऐसे सर्कल्स बना बना के आउटलाइंस जैसे मैं कर रहा हूँ ये फॉलो करते जाओ। ये देख सकते हो अपने रेफरेंस में यहाँ पे पूरे में एक अच्छा खासा एक शेप सा बन रहा है। तो अपन को सर्कल नहीं है वो शेप, ठीक है, थोड़ा रैंडम शेप है, तो अपन भी उसी तरीके से करेंगे। यहाँ पे है किया, इसके बाद दोनों को ज्वाइन कर देंगे यहाँ पे, पतली सी लाइन के साथ नहीं, ठीक है, थोड़ी मोटी रखना। अपन एच बी कर रहे हैं तो बहुत ज़्यादा डार्क भी नहीं होगी तो कोई परेशानी नहीं होती है, ठीक है। इस तरीके से अपन ने ये इतना हिस्सा ऐसे ज्वाइन कर दिया। फिर जो हाईलाइट और दिख रहा है अपन को नोज पे वो अपन करेंगे, तो यहाँ यहाँ ये तो पूरा फिल हो जाएगा ऐसे। ओके, ये पूरा फिल हो गया। ये हाईलाइट अपन अभी दे सकते हैं या फिर अपन अपनी मोनो जीरो या फिर kneaded eraser से बाद में। तो अभी इसे पूरा फिल कर दो, ठीक है, ताकि शेडिंग और ब्लेंडिंग में आसानी रहे। फिर बाद में अपन हाईलाइट के टाइम पे उसे दे देंगे, लेकिन ये बीच वाले के साथ ऐसा मत करना। ओके, बीच वाले के साथ इससे तो उल्टा जो एक्स्ट्रा ये बनाया है ना अपन ने, इसे थोड़ा और पतला कर दूंगा मैं। यहाँ से थोड़ा शेप सही करूंगा इरेज करके, क्योंकि अपन को जितना हो सके उतना रेफरेंस एक्यूरेट बनाना है। तो इस तरीके से इतना हिस्सा छोड़ना है अपन को, क्योंकि एक बात ध्यान रखना, शेडिंग करते समय अपन को ब्लेंडिंग का भी ध्यान रखना है कि ब्लेंड करते समय वो जो शेड है कहाँ तक फैलेगा। अगर उसे दूर तक फैलाना है तो ज़्यादा शेड करो, उसे कम फैलाना तो कम शेड करो, ठीक है। इतना रीजन करा, इतना रीजन कर लो। ओके, ऊपर वाले पार्ट में नोज के बाद एक ही चीज़ बचती है, आई के नीचे जो धीरे धीरे कर्व आता है, जैसे इसमें देखो, इसमें अपन ऐसे थोड़े ओवल शेप करेंगे, शेड करेंगे, लेकिन एक डायगोनली ओवल्स आएंगे, ठीक है। ये अपने कर्व के साथ यहाँ ज्वाइन होने चाहिए, तो यहाँ पे धीरे धीरे आएंगे ये, और ये यहाँ चले गए। इसमें इस डायरेक्शन में आएंगे, ओके, तो अपना ही आईज से नोज वाला जो कनेक्शन रहता है कंप्लीट हो जाता है। तो नीचे का पार्ट हो गया। अब और नीचे जाने से पहले जो फोरहेड वाला सेक्शन है अपना, अपन उसे कर लेते हैं कंप्लीट। ठीक है, तो अपना फोरहेड वाला सेक्शन पूरे यहाँ एक काम करो, इस तरीके से शेड करते हुए लेते हो आप साथ साथ में। तो अपन हॉरिजॉन्टली करेंगे अब यहाँ पे। तो एक बार में पूरा लेफ्ट राइट नहीं ले जाना, एक बार में जितना पेंसिल चल सकती है उतना कर। अपन को नॉर्मली एच बी का यूज़ करके पूरा ऐसे फोरहेड जो है उसे स्मूथ शेडिंग से भर देंगे अपन। ठीक है, आईब्रो पे नहीं करना, ध्यान से यहाँ यहाँ करना। देखो ये जो लाइन आईब्रो के बीच वाला जो स्पेस है उस पर ज़रा आराम से करना। अभी पहले पूरे ऊपर फोरहेड पे करेंगे अपन, तो मुझे देख लो। यहाँ तक करने के बाद अपन को बहुत पूरा नहीं फिल करना, यहाँ पे हल्का हल्का नीचे ऐसे कर्व कर दो। यहाँ पे इन दोनों आईब्रोज के बीच में जो शेड है उसे हल्का हल्का कर्व करते जाओ और जोड़ते जाओ। ठीक है, धीरे धीरे कर्व किया, यहाँ पे हल्का हल्का कर्व किया और यहाँ पे हल्का हल्का कर्व किया। ठीक है, तो इस तरीके से अपन ने पूरा हिस्सा नहीं छोड़ा ऐसे, ठीक है, हल्का हल्का ही छोड़ा है बस, बहुत ज़्यादा नहीं किया। तो अब अपन को करना है, तो यहाँ से जो शेडिंग करते हुए अपन को जाना है, तो देखो वो नोज़ की जो ये डायरेक्शन आ रही है, ठीक है, ये हल्का हल्का इस तरीके से पहले एक शेड कर लो, वो आउटलाइन जो है ऐसे सर्कुलर बनाते बनाते एक मोटा मोटा रफ रफ शेड कर लो, ताकि एक आइडिया हो जाए कि बस ऐसे आना है। ओके, तो यहाँ पे इस तरीके से आना है। तो क्या करना है, अब इसके आसपास का जो पूरा एरिया है, मैं ये नहीं बोला नीचे तक ले जाओ, कहाँ से शेड करना स्टार्ट करो, यहाँ से ऐसे, ठीक है, वर्टिकली।
ठीक है, अब मैंने जो बोला कि अपन को बीच में से एक और जा रहा है, तो अब उसमें वो पार्टीशन करेंगे। तो इस पेंसिल को थोड़ा पीछे सेंटर से थोड़ा पीछे पकड़ो और यहाँ से यहाँ जाएगा वो पार्टीशन ऐसे, ठीक है। हल थोड़ा सा नीचे छूटेगा, ऊपर वाला हिस्सा ज़्यादा रहेगा। तो अपन इसे ऐसे शेड करते हुए, ठीक है, यहाँ धीरे धीरे ऊपर की तरफ ले जाएंगे। ये कर्व में ऐसे स्ट्रेट नहीं जाना चाहिए, ऊपर की तरफ जाना चाहिए। जो कर्व आ रहा है ये यहाँ पे ऐसे ज्वाइन होना चाहिए, ये वाला जो कर्व आ रहा है ये ऊपर की तरफ जाना चाहिए इस तरीके से, ठीक है। और ये सब थोड़ा थोड़ा लाइटली करना, बहुत ज़्यादा ऐसे डार्क नहीं चाहिए। तो इस तरीके से देख सकते हो अपन को जो दो हाईलाइट चाहिए थे, यहाँ वाला जो हाईलाइट है वो मिल गया, जो यहाँ वाला हाईलाइट है जो नोज़ के बगल में वो मिल गया। इस तरीके से अपन ने जो लेफ्ट साइड के हाई चीक्स करने थे वो कर लिए। तो राइट साइड वाले में जो नॉर्मल हो रहा है इत, इत, इस एरिया में हाईलाइट आएगा और हल्का सा यहाँ पे आएगा। तो अपन स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ से स्टार्ट कर रहे हैं, बीच में थोड़ा सा हिस्सा छोड़ना, ये बाद में धीरे धीरे उसे शेड करते ब्लेंड करते करते वो फिल हो जाएगा। तो एक बार बॉर्डर देख लेते हैं कहाँ से कहाँ की आ रही है। तो बॉर्डर जो है पहली वाली, एक जो आप पूरी कंप्लीट बॉर्डर यहाँ से लेके, ठीक है, ऐसे आ रही है। पेंसिल देखना मेरी कहाँ चल रही है, इस डायरेक्शन में। तो मैं हल्का हल्का वैसे उस पर करूँगा, उसे थोड़ा बाहर ही रखना, क्योंकि अगर कम हो जाती है, ये एरिया कम हो जाता है तो फिर इरेज करना पड़ेगा अपन को। इससे पहले एरिया ज़्यादा कर दो, अगर हिसाब से नहीं बैठा तो अपन उसमें और शेड कर देंगे। इसे धीरे धीरे ऐसे कर्व करते करते ये इधर हो गया शेड। अब ये बाकी का हिस्सा जो है उसे स्मूथली स्मूथली शेड करके फिल कर दो, आराम आराम से, ठीक है। तो ये अपना वो हिस्सा बन गया। अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे ही अपन को वही जो चीज़ ये ले जा रहे थे बीच में स्ट्रिप, तो इसको भी करते हैं। तो उसके लिए थोड़ा ऐसे घुमा लो आराम आराम से, इसी एंगल में, ठीक है। ऊपर वाला हिस्सा ज़्यादा रहेगा, एक बात ध्यान रखना, बहुत ज़्यादा भी नहीं छोड़ना और ऐसे बहुत कम भी नहीं छोड़ना, क्योंकि यहाँ पे जो स्पॉट्स बनेंगे वो वैसे भी उस एरिया को कवर करते ही रहेंगे, ठीक है। तो इसको ऐसे रफ एजेस नहीं छोड़ना, एकदम स्मूथ एजेस आने चाहिए। और ये हिस्सा थोड़ा कम ही रहेगा। ये जो हिस्सा अपन ने नीचे बनाया ये थोड़ा आगे आगे से भी शेड कर लो, ओके। बहुत ज़्यादा शेड नहीं करना है, इसे हल्का हल्का अंदर की तरफ लाओ ताकि ब्लेंड करने में आसानी रहे अपन को। ये हिस्सा और फिर ये आगे वाला हिस्सा, तो ये अपन ने इतने हाईलाइट्स छोड़ दिए इधर इधर और इधर इधर, ठीक है। तो चिन करना है अपन को, तो चिन पे आते हैं। ये वाला जो एरिया है ऐसे थोड़ा जिस तरीके से जो अपनी जॉ लाइन है यहाँ से ऐसे लेते हुए आएंगे, स्मूथ शेडिंग करनी है अपन को। यहाँ से अपन को क्या करना है, यहाँ पे एक ओवल सा शेप छोड़ना है, ठीक है। तो हल्का हल्का यहाँ पे ऊपर से नीचे लाए अपन को यहाँ छोड़ना है ओवल का शेप। तो हल्का हल्का ऊपर से नीचे शेड करते हुए लाए धीरे धीरे, बस यहाँ रुक गए। तो इसकी सराउंडिंग जो है, इसकी सराउंडिंग जो है अपन ऐसे ओवल शेप एक रखना ब्लेंड करते समय भी। अभी ये हल्का हल्का ऐसे जैसे मैं ओवल शेप में शेडिंग कर रहा हूँ, ये थोड़ी बाउंड्री बना दी मैंने ऐसे बहुत आराम आराम से, और ये हो गया, ये ओवल शेप मेरा हो गया। बाकी का जो हिस्सा है मैं नॉर्मली जैसे करता हूँ, मैं नॉर्मली उसी तरीके से इसे फिल कर दूँगा। बहुत आराम आराम से ये मैंने फिल कर दिया, ओके। इतना करने के बाद भी मेरा चेहरा हो जाता है। जो सराउंडिंग और नेक है इसको नॉर्मली एच बी से है पूरे में फिल कर दो, ठीक है। तो अपन ने बैकग्राउंड जो है और नेक है वो पूरा तरीके से स्मूथली शेड कर दिया और इस तरीके से अपने चेहरे की पूरी लेयर हो जाती है। बाकी अपन नेक्स्ट क्लास में करते हैं, आज के लिए इतना काफ़ी है, ओके।